नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansamvad news और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट राजेश। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की सरगर्मियां तेज हो गई हैं और लगातार राजनीतिक दल अपनी अपनी चालें चलना शुरू कर दिए हैं। आइए हम आज कसरावा गांव पहुंचे हैं, यहां के ग्रामीणों से जानते हैं कि उनका क्या कहना है। सर, उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, आपको क्या लगता है, आपकी क्या समस्याएं हैं, क्या होना चाहिए? क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अरुण कुमार सिंह है और उत्तर प्रदेश की जो विधानसभा की सरकार है, काम ठीक हो रहा, सब अच्छा हो रहा है, ज़मीन पे काम भी दिख रहा है। सिर्फ एक ही समस्या है जो जानवरों के आवारा पशु घूम रहे हैं और योगी जी ने गौशाला के लिए बहुत पैसे निकालते हैं मगर उसका कोई ध्यान नहीं दिया जाता नीचे स्तर से।
हमारा जानवरों की किसानों के लिए एक बड़ी समस्या है। अच्छा, इस समस्या से निजात दिलाने के लिए सरकार को क्या करना चाहिए? किसानों के हित में ऐसे कौन कौन से काम जो है वो सरकार कर सकती है?
सरकार के हित में ये काम है, जो पैसा इन्होंने गौशाला में दिया है ये पैसा अपने स्तर डीएम के स्तर से ये दिया जाना चाहिए। ये गौशाला में देते हैं पैसे और ठेकेदारी पे उठते हैं, ये पैसा यूज नहीं होता है, गाय ऐसे ही छूट जाती हैं।
अच्छा, सरकार सरकार जो है लगातार दावा करती है कि उसने किसानों का हित किया है, क्या वाकई में किसानों का हित हुआ है? एक आप किसान हैं, आपको क्या लगता है?
जी हाँ, मैं किसान हूँ, मैं किसान हूँ, मेरा सब हित है, कोई भी सब जमीन पे स्तर पे काम है, कोई भी ऐसा काम नहीं है जो इस जमीनी स्तर पर दिखाई ना देता हो।
जमीनी स्तर पर दिखाई नहीं देता।
नहीं
ऐसे कौन ऐसे ऐसे कौन कौन से काम हैं जो जमीनी स्तर पर आपको दिखाई पड़ रहे हैं जो सरकार के द्वारा किया है?
ऐसा कोई काम नहीं, आप एक से लेकर जेड तक, ए से लेकर जेड तक, जैसे जैसे सड़क है कहीं भी आप देख लीजिए, सबका काम चालू है, राशन भी बट रहा है, सब काम हो रहे हैं।
जैसे
सिर्फ एक जो कुछ समस्या है, सिर्फ जानवरों की समस्या है हम लोगों की।
जानवरों की एक समस्या। यहाँ पर हमारे साथ एक व्यक्ति और जुड़े हैं, चलिए उनसे जानते हैं कि उनका क्या क्या नाम है आपका?
राजू सिंह।
राजू सिंह जी, उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, यहाँ पर आपके सात बार के विधायक रहे हैं नरेश अग्रवाल जी ने जिन्हें हरदोई का लाल भी कहा जाता है, क्या वाकई में उन्होंने हरदोई के लाल की कोई भूमिका अदा की है?
बिल्कुल अदा किए है।
क्या ऐसा कौन कौन से विकास कार्य आपके गांव, आपके कस्बे में हुए हैं जिससे आपको पता चले कि वाकई में विकास की गंगा आप तक पहुंची है?
बिजली का काम अच्छा हुआ है, लाइट आती है परमानेंट, ठीक है, सड़क पानी सब कुछ है,
सड़क पानी सब कुछ है। अच्छा, आप अपनी इस आप अपनी सरकार से अब क्या चाहते हैं? आपको इस सरकार से क्या मांग है आपकी?
कोई मांग नहीं है, हम बीजेपी सरकार से बिल्कुल संतुष्ट हैं। सिर्फ मांग यही है आवारा पशु वाली,
आवारा पशुओं पर रोकथाम लगाई जाए।
बाकी बीजेपी सरकार से हम बहुत संतुष्ट हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है अभिषेक कुमार सिंह। ठीक है, रही बात विकास की, तो हमारे गांव में विकास इतना हुआ है कि पहले जब इनकी अखिलेश भैया की सरकार थी तब त्योहारों पे हमारे लाइट आती थी, ऐसे ना मात्र लाइट आई और चली गई। ठीक है, जब से हमारी बीजेपी की सरकार है बाबा जी की, तब से दीपावली में, होली में चौबीस घंटे लाइट आ रही है। और रही बात विकास, हमारे गांव से अभी भी उन्होंने बाईपास का स्वीकृत किया है, हालांकि वे बना नहीं है, उसका स्वीकृत हुआ है। और हमारे गांव में शौचालय बटे, जो हमारे गांव की महिलाएं जाती थी शौचालय वो दिलवाए योगी सरकार ने, जो शाम को महिलाएं जाती थी आवास उन्होंने दिलवाए।
और पहली बार रही भ्रष्टाचार, इस सरकार में सबसे बड़ा जो अहम मुद्दा है वो है उन्होंने भ्रष्टाचार ही बंद कर दिया। पहले क्या होता था कि भैया जी की सरकार में नौकरियां निकलती थी, मान लो पच्चीस हज़ार नौकरी निकली पुलिस में, तो चौबीस हज़ार पहले फ़ोन से ही बुक हो गए। क्या है कि उन फलाने के हम है उनकी नौकरी पक्की है। अब महाराज जी की सरकार में ये नहीं रह गया। अब फलाने को चाहे कितने बड़े नेता हो, आपके अंदर योग्यता है तो आपको नौकरी मिलेगी, अन्यथा आप जॉब नहीं पा पाओगे। अब लोग कहते बेरोजगार, भाई उन्होंने किसमें नहीं दिया, भाई पुलिस विभाग में उनकी भर्ती हुई, अभी उन्होंने शिक्षक उसमें भी भर्ती करवाई है। भाई रोजगार क्यों नहीं है? रोजगार है, आप उसके लिए अवेलेबल हो तो करेंगे। अभी थोड़े ना कि आपके पंद्रह लाख बीस लाख रुपए पहुंच जाएंगे तो आपको नौकरी मिल जाएगी। ये तो भैया जी की सरकार में होती थी, वो वही करवाएंगे बस।
अच्छा, भैया जी की सरकार में ये होता था।
जी।
अच्छा, इस सरकार में ऐसा क्या हुआ है जिससे युवाओं का हित हुआ है? आप एक युवा हैं, आप एक युवा के नज़रिए से बताइए कि आपका हित किस तरीके से हो पाया।
अच्छा, रही बात हमारी, देखो अगर हम पर्सनल अगर देखेंगे तो ऐसा किसी का नहीं हो पाएगा, हम पूरे समाज का देखेंगे ना। अगर हम पर्सनल देखेंगे तो सरकार सबके लिए खराब है, पांच उंगली कभी बराबर तो होती नहीं। अब आने वाले समय में हम आपको बताएं कि हमारे जो बहन होती, सिस्टर्स होती, वो कोचिंग पढ़ने जाती आठ नौ दस बजे रात जितना बज जाए। भैया जी की सरकार में दिन के पाँच बजे आ जाती थी बिटिया, क्यों ऐसा क्यों था बताइए आप?
मतलब महिला सुरक्षा भी सरकार में हुई है, अच्छी बेहतर हुई।
बिल्कुल बिल्कुल, सुरक्षा नहीं।
तो अब अच्छा, अब अब और भी आप बेहतर अपने गांव के विकास के लिए क्या चाहते हैं सरकार से? क्या आपके गांव के विकास के लिए ऐसा करना चाहिए जिससे और भी कुछ यहाँ पर विकास कार्य हो सके?
हालांकि आपको झूठ के तो हमारे गांव में भरपूर विकास है। आज हमारे स्कूल में पहले देखते हैं दो हज़ार सत्रह से पहले भैया जी की सरकार में सरकारी स्कूल की ऐसी दशा थी कि उसमें मतलब समझो ना स्कूल था कि वो क्या था कि कूड़ा खान था। आप देखिए कूड़ादान बन गया सरकारी स्कूल। आप अगर आप जाके देखेंगे तो प्राइवेट स्कूल फेल हो गया। बढ़िया सीटें होगी, पंखा की व्यवस्था होगी, टाइल्स पड़ी, एक हजार टंकी लीटर रखी है, बढ़िया बाथरूम फर्स्ट क्लास है, सुरक्षा सफाई सब है। और क्या चाहिए विकास बच्चों के
और क्या चाहिए विकास? और क्या चाहिए विकास?
और विकास क्या चाहिए? लाइट प्रॉपर आ रही भाई हमारे गांव में, सड़कें आप देख ही रहे हैं हमारे गांव में, देखिए आवास और शौचालय घर घर बने हैं भाई। विकास क्या चाहिए? अगर व्यक्तिगत तौर पर कि नहीं सरकार हमें नौकरी, भाई एक चीज आप बताइए, यूपी में जनसंख्या कितनी है? लमसम बीस बाईस करोड़ की हो रही है, ठीक। अब सरकार घर घर नौकरी दे देगी क्या? नहीं देगी ना। कैसे दे देगी भाई? जब तक मान लो हमारे परिवार में दस आदमी हो गए, मान लो पाप पिताजी के हमारे दस बच्चे हो गए, क्या दस को खाना खिला पाएंगे? असंभव है। जब तक एक लड़का नहीं होगा, जब तक दो नियम बच्चा कानून नहीं लागू होगा, तब तक यूपी की दशा हो थोड़ी सी देनी। जब ये कानून लागू हो जाए, सरकार इस पर और अच्छा कार्य करेगी और सबको अच्छा रोजगार मिलेगा। अब ये मान लीजिए अगर ये बच्चे दस होते रहेंगे ना रोजगार हो पाएगा, बेरोजगार
जनसंख्या नियंत्रण कानून जो है प्रदेश और देश के लिए बहुत जरूरी है।
बहुत जरूरी है। क्यों नहीं जरूरी? आप फिर बताइए ना आगे, वही बता रहे हैं, हमारे अगर दस बच्चे हो जाए दसों बच्चों को खिला लेंगे, एक बीघा खेती उन पर दस बीघा दस दस बीघा पड़ेंगे, वो तो भूखे मर जाए, फिर हम सरकार को दोष देंगे, सरकार रोज कहाँ से सरकार रोजगार दी? आप बताइए, एक बच्चा होगा उसको खिला पिलाएंगे, उसको अच्छा से हम पढ़ाएंगे, उसको रोजगार भी मिलेगा। और दस बच्चों को रोजगार कैसे सरकार दे देगी भाई? कौन सी ऐसी सरकार है भाई? मायावती की सरकार में क्या होता था, उनके में शासन था, पर उनके में क्या था, जातिवाद थे। ये भैया जी की सरकार में सिर्फ सिर्फ चलता था मुस्लिम हिंदू, इस सरकार में हिंदू मुस्लिम राशन हमारे वहाँ कोटेदार बाबा हैं, राशन देते हैं, हिंदू मुस्लिम पूछ के राशन नहीं देते हैं, आते हैं प्रॉपर जनता राशन ले जाती है। इससे ये नहीं पूछते कि आपका नाम रहीम है कि सलीम है, कि आप राकेश है कि विनोद, इससे कोई मतलब नहीं। राशन आ रहे, राशन ले जा रहे हैं। उनकी सरकार में क्या होता था कि पहले राशन सबको नहीं मिलता था, पहली बात तो ये थे। पहले ऑनलाइन सिस्टम होता ना, पहले क्या थे पता ही नहीं चलता था कार्ड किसका बना है, पहली बात तो ये थी। पहले गांव में कोई योजनाएं थी, योजनाएं नहीं पता चलती थी, योजना गई कहाँ। आपका सब ऑनलाइन प्रक्रियाएं हो गई, योजनाएं हर व्यक्ति के पास पहुंच रहा। हमारे गांव में महिलाओं के पास सिलेंडर घर घर वितरण कर दिए गए, आप जाके पूछिए सबको सिलेंडर मिल चुके हैं। भाई विकास क्या चाहिए गाँव में?
साथ यहाँ पर एक किसान और जुड़ गए हैं, चलिए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि उनका क्या कहना है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, आप एक किसान हैं, आपको क्या लगता है कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने वाकई किसानों का कोई भला किया है?
नहीं, योगी सरकार का सारे काम बढ़िया हैं, सब काम कर रही है सरकार, लेकिन ये जानवरों से हम लोग बहुत परेशान हैं। कोई भी फसल हमारी मतलब बोते हैं लेकिन घर नहीं आ पाती है, वो जानवर ही खा जाते हैं। बस ये सबसे बड़ी असंतुष्टि।
अच्छा, योगी सरकार लगातार दावा करती है कि उसने किसानों का हित किया है, गांवों में गौशालाएं बनाई गई हैं, उन गौशालाओं की क्या स्थिति है?
नहीं, गौशाला बनाए गए हैं, गौशाला में जानवर अगर थोड़े बहुत हैं भी वो रात में छोड़ दिए जाते हैं, वो खाते सब फसल हैं। गौशाला में एक जानवर तक गौशाला में नहीं मिलता है।
अच्छा, आप अपनी सरकार से कितना खुश हैं?
सरकार से हम खुश हैं, सौ परसेंट खुश हैं, लेकिन जब ये जानवर एक एक पकड़ लिया जाए तो हम लोग खुश हैं बस।
अच्छा, आप अपनी सरकार से अब क्या चाहते हैं, क्या करना चाहिए आपकी सरकार को?
हमारी सरकार को यही चाहिए कि सांड जितने हैं ये सब ये सब मतलब नसबंदी कर दी जाए इनकी, जितने भी सांड हैं।
हमारे साथ कसरावा गांव से एक और युवा जुड़ गए हैं, चलिए उनसे बात करते हैं। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार है, कितना संतुष्ट हैं आप?
जी बहुत संतुष्ट हैं।
इस सरकार में आपका ऐसा कौन सा भला हो गया है जो आप संतुष्ट हैं?
हमारा क्या भला, पूरे समाज का भला हुआ है। अब भले कि अगर हमारी पर्सनल बात देखी जाए तो योगी सरकार में अभी जो है हमारे यहाँ उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य जी आए थे, उन्होंने एक हरदोई को बहुत बड़ी सौगात दी है। उसके साथ साथ में हम लोगों का भी भला हुआ, ये हुआ है कि हम लोगों के खेतों से बाईपास निकला है, जिससे कि हम यहाँ के कसरावा के युवा जो बेरोजगार हैं उनको रोजगार मिलेगा। वो जो है जाएंगे रोडों पे, अपना आशियाना बनाएंगे, अपने बिजनेस के लिए व्यापार करेंगे। इससे हम लोगों का व्यक्तिगत लाभ तो होगा ही होगा और हमारे पूरे हरदोई का विकास होगा।
अच्छा, अब आपसे एक राजनीतिक सवाल है। यहाँ पर सात बार विधायक चुने गए आपके नरेश अग्रवाल जी, क्या उनके जरिए यहाँ पर कोई विकास कार्य कराए गए?
जी, हम तो जो है, हम जो हमारे बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं वो बताते हैं कि इससे पहले बहुत सी सरकारें बनी और गईं, लेकिन नरेश अग्रवाल ऐसा क्यों है कि वो आज सात बार जो है विधायक रह चुके हैं। उसका कारण यही है कि उन्होंने कसरावा में पहले ये स्थिति थी, आप देख रहे हैं ये रोडें वगैरह हैं, ये नरेश अग्रवाल की ही then है। यहाँ पे पहले लोग बताते हैं कि ये स्थिति थी कि यहाँ निकलने में दलदल था, गाड़ियाँ निकल नहीं पाती थी, पैदल चलने में दिक्कत थी। आज कसरावा में जाइए आप, घूमिए देखिए, पूरी बढ़िया फर्स्ट क्लास आरसीसी है, मेन रोड पे डामर है। यही नरेश अग्रवाल का विकास है। इसी वजह से नरेश अग्रवाल हमारे यहाँ से हर बार पूरी पोलिंग जीत के कम से कम 500 वोटों से आते हैं।
500 वोटों से पोलिंग जीतते हैं नरेश अग्रवाल।
जी।
अच्छा, आप अपनी सरकार से क्या चाहते हैं? अब सरकार को ऐसा क्या करना चाहिए जिससे आपके गांव का विकास और हो सके?
अब हमारी सरकार से यही उम्मीद है कि हमारा बाईपास जो है इसको जल्दी से जल्दी इसका निर्माण कराए और किसान को मुआवजा दे, जिससे कि किसान भी सक्षम हो और हमारे गांव का विकास हो।
हमारे साथ यहाँ पर एक बुजुर्ग किसान जुड़ गए हैं, चलिए उनसे पूछते हैं कि उनकी सरकार की जो विकास की गंगा बही है वो कितनी इन तक पहुंची है। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम मुल्ला सिंह है।
मुल्ला सिंह जी, सरकार कहती है कि उसने किसानों का हित किया है, आप एक बुजुर्ग किसान भी हैं, आपने बहुत दुनिया देखी है, आपको क्या लगता है कि वाकई में आपका कोई भला हुआ है इस सरकार में?
भला इस सरकार में खूब हुआ।
क्या भला हुआ?
हमारी सरकार में सिर्फ एक ही है कि गाय वालन पर पैसा नहीं, पैसा दिया, खाते में दिया, बुजुर्गों को दिया, गन्ना में रेट बढ़ाया, ये फ्री दी कोटे में चार चार पाँच पाँच महीने। सरकार ने बहुत कुछ किया। ऐसा सरकार आज तक कोई आई नहीं हमारे, जब तक हम पैदा हुए तब तक आज तक हमने ऐसी सरकार देखी ही नहीं।
बहुत अच्छी सरकार है आपकी।
आपकी बहुत
अच्छा, आप, आप अपनी सरकार से कितना संतुष्ट हैं? आपको क्या लगता है कि अब इस सरकार के द्वारा आपके हित में क्या किया जाना चाहिए?
हमारे सरकार में हित बस इतना ही है कि गाय वाला थोड़ा प्रबंध कर दिया जाए, उनकी लाग नहीं, सरकार की लाग नहीं। गौशाले खुले हुए हैं, भूसा दाना मिलता है, पैसा दाना मिलता है, लेबरों को पैसा मिलता है, बिल्डिंग की पैसा मिलता है, मगर ये जो कार्य करता है ये नहीं सही करते हैं।
जो गौशालाओं में लोग हैं वो सही काम नहीं करते हैं।
हाँ,
क्या आपकी अब डिमांड क्या है, क्या होना चाहिए?
अब तो है कि इसमें प्रबंध थोड़ा किया जाए इन पे कि गौशाले खुले हैं, तिनको अगर उनको देखिए कि इनमें कितने जानवर हैं, इनको क्या खिलाया जाए, दाना का पैसा मिलता, घास का पैसा मिलता, लेबर का पैसा मिलता, पानी का पैसा मिलता, मगर ये लोग अपने सब खा जाते हैं।
भ्रष्टाचार की भेंट चल चल रही है गौशाले की व्यवस्था में,
बाकी मोदी सरकार की कोई कमी नहीं। और ये भी बताते हैं कि मोदी सरकार जाएगी नहीं,
मोदी सरकार जाएगी नहीं।
नहीं जाएगी।
इस बार आप किसे वोट करेंगे?
हाँ, बस सपोर्ट करेंगे मोदी सरकार, वो जाएगी भी नहीं। मेरा चुनाव है, हम बुजुर्ग हैं, मोदी सरकार नहीं जाएगी।
आपका विनोद सिंह जी, उत्तर प्रदेश में योगी सरकार चल रही है, विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, आपको क्या लगता है कि वाकई इस सरकार में आपका कोई भला हुआ है?
विनोद सिंह। हमारा बहुत भला हुआ है, कोई नुकसान नहीं हुआ है। एक लाख रुपया कर्ज भी माफ़ किया है हमारा,
एक लाख रुपया कर्ज माफ किया, कब कर्ज माफ किया आपका?
यही है पंचवर्षीय में पिछले में
पिछली पंचवर्षीय में आपका कर्जा भी माफ हो गया। अच्छा, किसान सम्मान निधि से लेकर योगी सरकार तमाम योजनाएं चलाती है, मोदी सरकार तमाम योजनाएं चलाती है, क्या इन योजनाओं का लाभ वाकई आपको जमीन पर मिला है?
मिला, बहुत मिला। कोई सरकार ने ये काम नहीं किया, इसी सरकार ने हम लोगों को लाभ दिया।
जो तुम्हारा किसान निधि है और कभी ये तुम्हारा राशन नहीं मिलता था, हम लोग राशन मिल रहा है, उज्ज्वला जो <clears throat> कनेक्शन, बिजली कनेक्शन है वो भी मिला। और क्या चाहिए?
और क्या चाहिए? अच्छा, अब आपको और चाहिए क्या अपनी सरकार से? आप क्या चाहते हैं कि अब आपके लिए और क्या कर सकती है सरकार?
हम लोगों को कुछ नहीं, खाली ये गायों का है समस्या, केवल गाय,
केवल गाय समस्या है आप
बस बस बस, और कुछ नहीं। और तो सब हना हन, सब चकाचक।
चकाचक।